आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, welcome to Doubtnut. Our question is speed of boat in still water is 12 km per hour and speed of stream is x kilometer per hour. If in traveling 270 km upstream boat takes 66 whole 2 by 3 percent more time than traveling 270 kilometer downstream, then find the value of x. चार ऑप्शंस गिवन है और इस क्वेश्चन को करते हैं हम लोग सॉल्व। यहाँ पर हम लोग फिर से रेशियो बनाते हैं boat की स्पीड, वाटर की स्पीड, upstream स्पीड और downstream स्पीड का। यहाँ पर बोला गया है कि 270 किलोमीटर डिस्टेंस जब upstream में कवर करते हैं और downstream में कवर करते हैं तो हमें upstream में टाइम ज़्यादा लगता है। upstream में टाइम बोला गया है sixty six whole two by three percent ज़्यादा टाइम लगता है। इसकी फ्रैक्शन वैल्यू टू बाई थ्री। अगर downstream में तीन यूनिट टाइम लगा हमें तो इससे दो यूनिट ज़्यादा पाँच यूनिट टाइम लगेगा upstream में। इनके टाइम का रेशियो फाइव और थ्री का है तो स्पीड का रेशियो जस्ट रिवर्स हो जाएगा। स्पीड upstream की तीन यूनिट और downstream की पाँच यूनिट। अब इनकी स्पीड को ऐड करके हाफ करेंगे, फाइव प्लस थ्री एट हुआ, एट का हाफ फोर, तो फोर यूनिट हो गई boat की स्पीड। अब इसके बाद boat की स्पीड से upstream स्पीड माइनस कर देंगे तो हमें मिल जाएगी वाटर की स्पीड। तो यहाँ से एक यूनिट मिल गई वाटर की स्पीड। क्वेश्चन में boat की स्पीड हमें गिवन है, चार यूनिट बराबर दी गई हैं, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर। हमसे पूछी गई है यहाँ पर x की वैल्यू, x यानी कि स्पीड ऑफ stream. यहाँ पर एक यूनिट की वैल्यू पूछी गई है, फोर से ट्वेल्व, यहाँ पर थ्री का मल्टीप्लाई हुआ है तो एक यूनिट की वैल्यू निकालेंगे, वन इंटू थ्री किया तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा थ्री किलोमीटर पर आवर। ये हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। अब मैच कर लेते हैं अपने option. So option number D three kilometre per hour will be the right answer. Okay, thank you so much guys, मिलते हैं अब नए सवाल के साथ।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।